तो हेलो गाइस, कैसे हैं आप? मैं हूं आमिर, हाजिर हूं फिर से एक नया वीडियो नई ट्रिक लेकर। आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कैसे आप अपने वीडियोस का साइज Compress कर सकते हैं और उससे उनकी वीडियो quality भी नहीं जाएगी। इससे पहले ऑलरेडी मैंने इस पर एक वीडियो बनाया था, लेकिन कई सारे व्यूअर्स का एक कमेंट आ रहा है कि सर जब भी हम साइज़ रिड्यूस करते हैं तो उससे होता क्या है, उसकी बैक उसकी quality भी चली जाती है, वीडियो की quality भी चली जाती है। तो उसका सोल्यूशन लेकर हाजिर हूँ मैं आज फिर से एक नया वीडियो लेकर। आज के इस वीडियो में आपको बता रहा हूँ quality बिल्कुल नहीं जाएगी। आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। लेकिन चूँकि होता क्या है, कई बार वीडियो बीच में स्किप करके चले जाते हैं, उससे होता क्या है, चूँकि उनको सेटिंग्स वो आती नहीं है, लास्ट में वो सेटिंग नहीं करते हैं, इस वजह से वहाँ पे quality भी चली जाती है। तो अभी आप पूरा वीडियो लास्ट तक देखिए, और I promise to you आप वीडियो का साइज Compress करोगे ही करोगे और उससे उसकी वीडियो quality भी नहीं जाएगी। करने के लिए हमें करना क्या है, सबसे पहले आप पड़ेगी उसको आपको डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के लिए आपको प्ले स्टोर ओपन करना है। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद आपको सर्च बॉक्स में जाके टाइप कर देना है सिंपली पैंडा। पैंडा आप टाइप करेंगे और पैंडा टाइप करके आपको कर देना है सर्च। जैसे ही आप पैंडा टाइप करके सर्च करेंगे तो वहाँ पर आपको सर्च रिजल्ट्स में देखने को मिल जाएगा। मैं यहाँ पे पैंडा टाइप कर देता हूँ और पैंडा टाइप करके मैं कर देता हूँ सर्च। जैसे मैं सर्च करता हूँ, सर्च करने के बाद आपको यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन में दिखाई दे रहा है panda compressor, video compressor panda है। यहाँ पर आप इसको क्लिक करेंगे और क्लिक करके स्क्रॉल करके नीचे आएंगे, 4.7 की है स्टार रेटिंग। आपको इसको डाउनलोड कर लेना है। ध्यान रखना, डाउनलोड करना ही पर्याप्त नहीं होगा, आगे की सेटिंग्स जरूर देख लीजिए। जब आप इसको ओपन करेंगे आपसे परमिशन मांगेगा स्टोरेज के लिए, तो आप उसको अलाउ कर दीजिएगा। जैसे ही आप अलाउ कर देंगे, अलाउ करने के बाद होगा क्या कि ये आपकी वहाँ पर मेन जो, एक सेकेंड मैं इस फाइल को ज़रा सेव कर लेता हूँ, मेरी पहले की फाइल है। मैं आपको एक बार, तो जैसे आप ओपन करेंगे तो ओपन करने के बाद आप यहाँ पे पहुँच जाएंगे। आप यहाँ पर देखेंगे ये मेरा मेन मेमोरी गैलरी है, यहाँ पर कई सारी फाइल्स पड़ी हुई हैं। अब मान लीजिए मुझे किसी भी फाइल को Compress करना है, साइज़ कितना भी बड़ा होगा, एक बार स्टेप जरूर देख लीजिए। मैं यहाँ से कोई भी एक फाइल सेलेक्ट कर लेता हूँ। सपोज़ मेरी कोई फाइल यहाँ पर अगर पड़ी हुई है, ये पड़ी हुई है एक वन सिक्सटी, वन सिक्सटी है, ये सत्रह एम बी की फ़ाइल, कोई बड़ी फ़ाइल यहाँ पे फ़िलहाल अभी हमें दिखाई दे नहीं रही है। मैंने सारी फाइलों को Compress करके रखा हुआ है। यहाँ पर ये 239 की फाइल है, इस पर मैं क्लिक कर देता हूँ। इसके बाद मैं नेक्स्ट पे क्लिक करूँगा। यहाँ से आपको कस्टम जाना है, कस्टम रेजोल्यूशन पे, या फिर आप स्क्रॉल करके नीचे जाएंगे और वहाँ से आपको देखना है कहीं पे आपको 1080 और 1920 का दिखाई दे रहा है रेशियो, आपको इसी पे क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे, क्लिक करने क्या होगा, आपकी इमेज Compress होना स्टार्ट हो जाएगी। ध्यान रखिएगा यही रेशियो रखिएगा। इसके साथ साथ एक और चीज़ करिएगा, क्योंकि ये जो एप्लीकेशन है ये बैकग्राउंड पे रन करता रहता है। अगर आप इसकी लाइट बंद कर दोगे तो क्या होगा, ये एप्लीकेशन काम करना बंद कर देगा। तो अपने आप सेटिंग्स ऑप्शन में जाकर वहाँ से आप अपने स्क्रीन जो टाइम आउट होता है उसका टाइम बढ़ाकर कम से कम पाँच मिनट कर लीजिए, ताकि पाँच से छः मिनट में जो वीडियो Compress करता है, चूँकि उससे quality भी नहीं जाती है, तो उतनी देर तक स्क्रीन अवेक रहे। अगर स्क्रीन बंद हो जाएगी तो मे बी एप्लीकेशन भी बंद हो जाएगा और फिर आपका टाइम कंजप्शन ज़्यादा हो जाएगा। बस इतना करना है। इसके बाद आपको Compress पे क्लिक कर देना है। जैसे Compress पे क्लिक करोगे आपको Compress होना वीडियो स्टार्ट हो जाएगा। थोड़ा इसमें टाइम लगेगा, तो मैं आपको आगे के प्रोसेस ऐसे मैनुअली बता देता हूँ। जब पूरे का पूरा वीडियो Compress हो जाएगा, Compress होने के बाद वहाँ पर ऑप्शन आएगा सेव का, रिप्लेस का, तो आपको करना क्या है, कंपेयर का भी आएगा तो आप वहाँ से कंपेयर कर सकते हैं पुराने वीडियो से नए वीडियो की quality कैसी है, या फिर आप उसे Compress करके डायरेक्टली आप उसको सेव कर लीजिए। सेव करके आप उसे किसी के साथ भी शेयर करेंगे, आप उसको प्ले करके देख लीजिएगा। आई प्रॉमिस टू प्ले करने के बाद आपको एहसास होगा कि वो रियल फाइल की जितनी वीडियो quality उसकी अभी भी बनी हुई है। तो आज के वीडियो में फिलहाल इतना ही। वीडियो हम श्योर समझ में आ गया होगा आपको कैसे करेंगे आप वीडियो का साइज Compress. बहुत जल्द हम फिर से मिलेंगे एक नए टॉपिक पे बात करते हुए। आज के वीडियो में फिलहाल इतना ही। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। बहुत जल्द हम फिर से मिलेंगे, तब तक अपना खूब सारा ख्याल रखिए। Bye bye, take care.